Hi my makeup lover, welcome back to my channel makeup shakeup. So आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लैक्मे परफेक्टिंग लिक्विड फाउंडेशन का छोटू सा रिव्यू, यानी कि इसके बारे में मैं आपको पूरी डिटेल बताने वाली हूँ। Because इस टाइम में जो भी beginners हैं, जो भी मेकअप करना स्टार्ट करते हैं या सीखते हैं ना, तो सबसे पहले ये फाउंडेशन लेना ही प्रेफर करते हैं, because ये बजट फ्रेंडली है, साथ ही साथ काफ़ी अच्छा ठीक ठाक सा कवरेज प्रोवाइड करता है अगर आप इसको सही तरीके से अप्लाई करते हो then. Otherwise आप में से बहुत से लोगों की क्वारीज होती हैं कि ये फाउंडेशन बिल्कुल भी कवरेज नहीं देता है, बिल्कुल भी लॉन्ग टाइम तक स्टे नहीं करता है और वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो आपके मन में हैं। सो, उन सारी चीज़ों का, उन सारी समस्याओं का समाधान करने वाली हूँ मैं आज इस वीडियो में, और इसके बारे में थोड़ी बात करते हैं। उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना तो बिल्कुल भी मत जाना। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। So without wasting much more time, let get start. So yeah guys, बात करते हैं सबसे पहले फाउंडेशन की पैकेजिंग वगैरह के बारे में। तो ये इस तरह के कांच के बॉटल में आपको मिलेगा, जो कि बहुत ही सेफली आपको रखना होगा because ये कांच की बॉटल है तो टूटने का डर बहुत ज़्यादा रहता है। और इसमें 27 एम एल प्रोडक्ट आपको मिलेगा और इसका प्राइस 180 एंड I think मैंने इसके पहले जो परचेज़ किया तो 145 समथिंग था और काफ़ी टाइम बाद मैंने इसको परचेज़ किया तो धीरे धीरे प्राइस कितना इंक्रीज़ हो गया है। बट जब आप beginners होते हो ना तो I think आप अफोर्डेबल प्रोडक्ट ही परचेज़ करने की सोचते हो। सो, मेरे बजट में यही था एंड मैंने इसको अप्लाई किया था, काफ़ी ठीक ठाक सा लगा। Then मैंने youtube में वीडियो बनाने स्टार्ट कर दिए थे। उसके बाद मैंने और भी अच्छे अच्छे ब्रांड के प्रोडक्ट दोनों परचेज़ किए, हाई कवरेज वाले परचेज़ किए और ये तब तक मेरा ख़त्म हो चुका था और उसके बाद मैंने परचेज़ भी नहीं किया क्योंकि मुझे इतना ज़रूरत नहीं समझ में आई। सो, मुझे लगा कि बहुत सारे beginners मेरे जैसे भी होंगे जो इस प्रोडक्ट को परचेज़ करने की सोच रहे हो, बहुत सारी क्वेरीज होती हैं, तो आपको इन सारी प्रॉब्लम्स का समाधान मिलेगा इस वीडियो में। तो चलो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो गाइस, अब मैं इस फाउंडेशन को अपने फेस पर अप्लाई करके दिखाने वाली हूँ और आपको समझ में आएगा कि कैसी क्या कवरेज मिलेगी कैसी नहीं। तो देख सकते हो अभी तक मैंने अपने फेस पर कुछ भी अप्लाई नहीं किया, वो बिल्कुल बैरियर फेस है। सो, सबसे पहले मैं अप्लाई करूँगी प्राइमर। गाइस, ये ब्लू हेवन का प्राइमर है और ये भी बहुत ही बजट फ्रेंडली प्राइमर है। एंड मैंने जब सबसे पहले प्राइमर परचेज़ किया था तो यही वाला परचेज़ किया, तो अब ये मोस्टली ख़त्म होने पर है बट काफ़ी अच्छा है। आप में से बहुत से लोग सोचते होंगे प्राइमर लगाना क्यों ज़रूरी है, तो प्राइमर आपके मेकअप को बहुत ही लॉन्ग टाइम तक स्टे करता है, साथ ही साथ आपके ओपन पोर्स को भी मिनिमाइज़ करता है, इसलिए प्राइमर ज़रूर अप्लाई करो जब भी फाउंडेशन अप्लाई करो।
एंड गाइस प्राइमर अप्लाई करने के बाद मैं इसे टू मिनट तक ऐसे छोड़ दूँगी ताकि हमारी स्किन पर अच्छे से सेट हो जाए। सो गाइस प्राइमर अच्छे से सेट हो चुका है मेरी स्किन पर एंड अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ फाउंडेशन। सो, मैं इस साइड पर ब्लेंड करने वाली हूँ ब्रश से और सेकेंड साइड पर ब्लेंड करने वाली हूँ स्पॉन्ज से। सो, आपको कवरेज पता चलेगी कि आपको ब्रश से ज़्यादा अच्छी कवरेज मिलेगी या फिर स्पॉन्ज से। सो गाइस फाउंडेशन में आपको इस तरह का कैप दिया होता है और कोई भी पंप नहीं दिया है। सो ये इस, एक इसका माइनस पॉइंट भी है। अब मैं इसको बैक ऑफ हैंड पे थोड़ा सा ले रही हूँ। एंड गाइस ये बहुत ही ज़्यादा रनी है, बिल्कुल भी थिक नहीं है। मैंने इसको थोड़ा सा लिया है बिकॉज थोड़ा थोड़ा करके ही अप्लाई करना है, बहुत ज़्यादा एक साथ में मत लेना। तो मैं इसको डॉट डॉट करके अपने फेस पर लगा लूँगी। सो गाइस फाउंडेशन अप्लाई कर लिया। अब मैं इस साइड में स्पॉन्ज का यूज कर रही हूँ, स्पॉन्ज की हेल्प से ब्लेंड करूँगी। सो, देखते हैं कैसी क्या कवरेज प्रोवाइड करता है। तो बहुत ही हल्के से आपको डैप डैप करना है, you know drag नहीं करना, वरना जितना भी फाउंडेशन है ना वो पूरा आपके स्पॉन्ज पर ही आ जाएगा। सो गाइस जैसा कि देख सकते हो मैंने स्पॉन्ज से इस साइड पर ब्लेंड किया है, बट मुझे बिल्कुल भी कवरेज नहीं मिली है। देख सकते हो यहाँ पर थोड़े से एकने के स्पॉट भी थे, मार्क थे, जो कि पूरे पूरे विजिबल हो रहे, दिखाई पड़ रहे हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, मे बी दिख रहा है। सो, इस साइड पर ब्रश का यूज करके देखते हैं कि कैसी क्या कवरेज मिलती है। सो, इस तरह का आपको फ्लैट ब्रश लेना है, देन आपको इसको ब्लेंड करना है। सो गाइस दिस साइड मैंने ब्लेंड किया है ब्रश से और दिस साइड मैंने ब्लेंड किया है स्पॉन्ज से। सो, मुझे दिस साइड कवरेज काफ़ी ठीक ठाक सी मिली है, बट स्पॉन्ज से वो कवरेज नहीं मिली है बिकॉज स्पॉन्ज काफ़ी ज़्यादा आपका जो प्रोडक्ट है ना वो शो कर लेता है। सो, इसके बाद मैं कॉम्पैक्ट की हेल्प से ओवरऑल फेस को सेट कर लूँगी ताकि आपका जो फाउंडेशन है ना वो और ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक स्टे करेगा और कहीं से भी क्रैक नहीं होगा। सो, देख सकते हो काफ़ी ठीक ठाक सी कवरेज मिली है। फुल कवरेज तो नहीं बोल सकती, but normal to fair coverage आपको डेफिनेटली मिलने वाली है इस फाउंडेशन से। सो, इसके बाद मैं थोड़ा सा अप्लाई कर लेती हूँ लिपस्टिक। सो लिपस्टिक तो मेबलिन की ही अप्लाई कर रही हूँ। सो, इसके बाद मैं थोड़ा सा लगाऊंगी अपनी चीक्स पर ब्लश, थोड़ा सा you know pink pink सा लगेगा तो और ज़्यादा प्रीटी लगेगा।
That's it guys, बस इतना कर लेना है आपको। और अगर आपको आई मेकअप करना है तो वो भी कर सकते हो, बट मुझे सिर्फ इतना ही करना था because eye makeup मुझे दूसरा सूट करना है। सो गाइस देख सकते हो काफ़ी अच्छी खासी कवरेज प्रोवाइड की है लैक्मे परफेक्टिंग फाउंडेशन ने। सो, आप इस तरह के स्टेप को फॉलो करते हुए अगर फाउंडेशन लगाएंगे ना तो बहुत ही अच्छी कवरेज मिलेगी। और देख सकते हो पहले के फेस में और अब के फेस में कितना ज़्यादा डिफरेंट है। बहुत ज़्यादा कुछ नहीं किया है, four to five step follow करते हुए मैंने ये लुक क्रिएट किया है। सो, अगर आपके लिए वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल हो तो मेक श्योर वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी मत जाना। और प्यारे प्यारे से कमेंट करके बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं किसी अदर वीडियो के साथ में। Bye bye.